हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं Sumbul Siddiqui और आपको अपने आज इस गार्डन में दिखाने वाली हूँ। जैसे आप देख रहे हैं, ये कुछ डेकोरेशन है stones की। इसको pebbles भी कह सकते हैं आप और डिफरेंट टाइप ऑफ gravels हैं स्टोन। तो ये देखिए मुख्तलिफ़ रंगों के मैं लेकर आई हूँ। बहुत दिन से इस पर वीडियो बनाना था मैंने, हो नहीं रहा था मुझसे, तो आज मैं आपको दिखाऊंगी। देखिए ये मैं लेके आई हूँ, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं थे और उसके पास कोई थाउजेंड के करीब होंगे ये मुख्तलिफ़ किस्म के stones. ये हमारे बलोचिस्तान जो है वहीं से आते हैं, उसने मुझे ये बताया। और बहुत खूबसूरत थे उसके पास, इतनी नहीं वैरायटी थी उसके पास कि उस नर्सरी में मैं हैरान हो गई कि पूरे के पूरे जो थे ना वो बोरियाँ भरी हुई थीं। तो ये मैंने कुछ ले लिए, जो ज़ाहिर है ज़्यादा तो मैं नहीं ले सकती थी, जो मुझे ज़रूरत थी उतनी मैंने ले ली है। और ये देखिए वाइट कलर है, ये सब हमारे यहाँ मुल्क में ही होता है। और ये देखिए कितना खूबसूरत है ये। सर्दी में आप इसको मल्चिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, गमलों के अंदर इसको मल्च करें, बेस्ट है। जड़ों को जो हवा लगती है तो चारों तरफ ये लगा दें आप, और ये बहुत खूबसूरत यूनिक लगता है। डेकोरेट अगर आप इसको करेंगे अपने गमले के अंदर, किसी भी तरह का हो, किसी भी टाइप का हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। डिफरेंट कलर थे उसके पास। मुझे ये ग्रीन कलर अगर आप शायद देख रहे हो, इस वक्त मैंने रात में वीडियो शूट किया है, वैसे मैं ऑलमोस्ट करती नहीं हूँ, ज़्यादातर मैं करती हूँ दिन में, लेकिन अभी कलर मैंने देखा तो अच्छे से मुझे लग रहा था कि हाईलाइट हो रहा है, तो इसीलिए मैंने इसको दिखाया है आपको। एक ग्रीन था, अभी ये ग्रीन है, मरूनिश रेडिश वो मैंने लिया है। और ये ब्लैक था, ब्लैक और ग्रे, इतना खूबसूरत ये कलर जो मैं खुद फील कर रही हूँ, पता नहीं ऑडियो में आपको सही लग रहा है या नहीं, लेकिन बहुत ही खूबसूरत कलर थे उसके पास जो मैंने नहीं लिए। और बहुत ज़्यादा चूँकि इसका वज़न भी होता है तो जितनी मुझे ज़रूरत थी उतना मैंने ले लिया। अच्छा, ये पेंटेड भी मिलते हैं, पेंटेड स्टोन, या आप खुद भी पेंट कर सकते हैं। ये जो होता है, आप कुछ क्रिएशन करना चाहते हैं, कुछ क्रिएटिविटी अगर आपके अंदर है तो डी आई वाई आप खुद भी बना सकते हैं, उसको पेंट कर सकते हैं होम डेकोरेशन के लिए। और डेकोरेशन आइडियाज़ भी आपको कई कई मिल जाएंगे गार्डन के। और स्टोन जो है ना, ये कलर्स वाले भी थे, लेकिन मैंने ये वाइट लिया क्योंकि मुझे देखिए ये बहुत अच्छा लगा। और इसकी चमक देखें आप, क्रिस्टल जैसे नहीं होते stones में, जैसे वो क्रिस्टल्स होते हैं ना, ऐसा शाइन कर रहा है ये, इतना ब्यूटीफुल लग रहा है ये, बहुत प्रिटी लग रहा है। और ये डेकोरेशन में अगर आप इसको मट्टी के ऊपर रखेंगे चारों तरफ तो ये बहुत बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। ग्लास के जो वास होते हैं उसमें भी चूँकि नज़र आता है, जो टेरियम वगैरह हम बनाते हैं पानी के अंदर जो हम पौधों को लगाते हैं, तो नीचे अगर आप इस तरह से इसको डेकोरेट करेंगे तो वो बहुत ही खूबसूरत लगता है ये। तो मैं जो वीडियो मेरी आगे आने वाली हैं, उसमें भी कुछ आपको करके भी दिखा दूँगी और कुछ मैंने वीडियो शूट करी हैं, वो भी मैं आपको दिखाऊँगी। ये देखिए, काले कलर का मुख्तलिफ़ स्टाइल के हैं, मुख्तलिफ़ शेप्स के हैं, हर एक की शेप डिफरेंट डिफरेंट मैंने ली है। इस तरह से आप इसको डेकोरेट कर सकते हैं। गार्डन में भी करते हैं लोग, सलोन है, होटल्स हैं, लेकिन चूंकि हम गार्डन की बात कर रहे हैं तो घास है, कॉर्नर में है, कॉर्नर में आप इसको डेकोरेट कर सकते हैं, लगवा सकते हैं। और ये मुझे बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीम पे पसंद आया। और ये मैंने जो लिया है ना, ये मॉल अगर कराची में आपका जाना होता है, डॉलमेन मॉल डिफेंस, उसके साथ ही नर्सरी है दो तीन छोटी छोटी, बड़ी खूबसूरत उसके पास ये कलेक्शन है stones, pebbles, gravels की, सब एक ही चीज़ है और आप भी वहाँ से ले सकते हैं। ये कलेक्शन जो है मैंने थोड़ा बहुत जितना मैं कर सकी, ये देखिए कितना अच्छा इसके अंदर ये देखें कलर के साथ जो एक पत्थर का ये ओरिजिनल है, इसमें कोई उन्होंने ज़ाहिर है मिलाया नहीं है। शेप देखें कितनी खूबसूरत इसकी शेप लग रही है। ये मैं आपसे इसलिए शेयर कर रही हूँ कि अगर आप लोगों ने लेना है तो ये ऑनलाइन भी ले सकते हैं, नर्सरी से ले सकते हैं आप, और अमेज़ोन से भी ले सकते हैं। नर्सरी मैंने आपको बता दी, मैंने जहाँ से लिया है काफ़ी नर्सरीज में मिल जाता है। और ये इतना मुझे पसंद आया है ना, इतना यूनिक इसका कलर था। ये ऐसा है ब्राउनिश मरूनिश डार्क कलर है इसका, और ये जो इसमें ऐसी लकीरें सी हैं ना, छेदी छेदी सी पड़ी हुई, इतना खूबसूरत लग रहा है ना ये, मुझे अभी देखने से इसकी फीलिंग आ रही है। इसको भी आप हाईलाइट करने के लिए, अपने पौधों को खूबसूरत बनाने के लिए डेकोरेट कर सकते हैं। गार्डन में भी लोग लगवाते हैं, मुख्तलिफ कॉर्नर्स बनवाते हैं पत्थरों के, तो stones के, pebbles, gravels आपने देखा होगा। अच्छा, वर्ल्ड में अगर आप जाएं ना, हमारे यहाँ कराची में या पाकिस्तान में इतना रिवाज नहीं है, लेकिन अगर आपको शौक़ है घूमने फिरने का, तो यकीनन आप लोगों ने भी देखा होगा, नोटिस किया होगा कि गार्डन्स वगैरह में pebbles का इस्तेमाल जो है यूरोप ने या एशिया में और दूसरे मुल्कों में बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम पे किया जाता है, उसकी सजावट के लिए, ख़ूबसूरती के लिए, निखारने के लिए गार्डन को ना। और जैसे गर्मी होती है तो उसके लिए भी आप मल्चिंग करते हैं, तो इसकी भी आप मल्चिंग कीजिए, stones के साथ मल्चिंग कीजिए। तो जो गर्म तेज़ समर के जो महीने होते हैं, ज़ाहिर बात है आठ नौ महीने तो गर्मी के ही होते हैं, अभी भी गर्मी चली रही है वैसे, तो इस महीने में भी आप मल्चिंग कर सकते हैं। और आगे सर्दी आ रही है तो उसमें भी आपको फ़ायदा होगा मल्चिंग करने का। तो स्टोन पेबल ज़रूर लेकर आइए, ग्रेवल ज़रूर लेकर आइए, ये खूबसूरती तो बढ़ाएंगे ही, लेकिन साथ ही साथ जो है ये मल्चिंग भी करते हैं। सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि इन्हेंस करेंगे आपके जो गार्डन है उसकी ब्यूटी को। तो ये आप ज़रूर लेकर आइएगा। ये मैंने आपसे इसीलिए शेयर किया है कि आप लोगों को ही पता चले, मैं नई नई चीज़ें इसीलिए लाती हूँ कि गार्डन में आप लोगों को दिखा सकूँ। काफ़ी दिनों से ला के रखा हुआ था, ऑलमोस्ट दो महीने हो गए मेरे ख़्याल से। तो बस रोज़ सोच रही थी कि आप लोगों से शेयर करूँगी, टाइम नहीं मिल रहा था मुझे। तो आप लोग भी इस तरह से ये सजावट के लिए stones, pebbles और gravels ले सकते हैं। मुख्तलिफ़ साइज़ के, स्टाइल के, शेप के, सब तरह के आपको जो है उस नर्सरी में जहाँ मैं बता रही हूँ, डॉलमेन मॉल कराची डिफेंस, वहाँ साथ ही जो है मैंने आपको बताया कि नर्सरी हैं दो छोटी छोटी, और वैसे तो बहुत सारी नर्सरी हैं, लेकिन जहाँ से मैंने लिया है ना वहाँ से मैंने पौधे वगैरह भी लिए थे, तो आप भी ले सकते हैं। और चलिए फिर मैं नई वीडियो के साथ आऊँगी, और कुछ जानना चाहते हैं तो मुझे ज़रूर बताइए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक ज़रूर किया करें दोस्तों, ताकि नई आने वाली वीडियो के बारे में आपको ज़रूर पता चल जाए। और लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अगर आपको सब्सक्राइब करना है तो ज़रूर करें, अभी कर लीजिए, क्योंकि देखिए सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको पता चलता रहेगा, नई नई वीडियो अच्छी अच्छी मैं लेके आती हूँ और अपना एक्सपीरियंस आपसे शेयर करती हूँ। लाइक ज़रूर कीजिए अगर आपको पसंद आया है तो। और इसको आप धो भी सकते हैं, खूब अच्छी तरह से वॉश कर सकते हैं। अगर गंदा हो जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कभी भी ख़राब नहीं होंगे, ये फॉर एवर होते हैं। ये एक दफ़ा ले लें, हमेशा की जान छूट जाएगी। ये नहीं ये ख़राब हो गए, गंदे हो गए तो आप धो नहीं सकते। फॉर एवर है, एक दफ़ा ले लिया लाइफ में। अल्लाह हाफिज़।